नमस्कार, मैं वसंत रावल ज्योतिष विद्या ज्ञान चैनल के अंदर हमारी ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आपको बताने आया हूं मेष लग्न के अंदर राजयोग कैसे बनते हैं। प्रिय दर्शकों, हमने गत जन्म के अंदर अच्छे कर्म किए हो तो हमारी कुंडली के अंदर राजयोग आते हैं जो हमें सुख प्रदान करते हैं। राजयोग कई प्रकार के होते हैं। कुछ राजयोग हमें अच्छी तंदुरुस्ती देते हैं, कुछ राजयोग अच्छी पत्नी का सुख देते हैं, कुछ राजयोग हमें अच्छे बच्चों का सुख देते हैं, तो कुछ राजयोग हमें समाज के अंदर मान सम्मान प्रतिष्ठा प्रदान करते हैं। कुछ राजयोग हमें अच्छे कलाकार बनाते हैं, तो कुछ राजयोग हमें अच्छे स्पोर्ट्समैन बनाते हैं। कुछ राजयोग हमें मानसिक शांति प्रदान करते हैं, तो कुछ धर्म के अंदर उच्च पद प्रदान करते हैं। तो आइए प्रिय दर्शकों देखते हैं मेष लग्न के अंदर राजयोग कैसे बनते हैं। <clears throat> मेष लग्न के अंदर छह प्रकार के पंच महापुरुष राजयोग बनते हैं जो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूं। केंद्र के अंदर मेष राशि में मंगल हो तो रुचक योग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनता है। ठीक उसी प्रकार चौथे भाव के अंदर कर्क राशि के अंदर उच्च का गुरु हंस योग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाता है। सप्तम भाव के अंदर तुला राशि का शुक्र मालव योग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाता है और तुला राशि का उच्च का शनि सप्तम भाव में बैठा हो तो यहाँ पे शशि योग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनता है। उसी प्रकार दसम भाव के अंदर शनि स्वग्रही होके शशि योग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाता है और मंगल उच्च का होके रुचक योग नाम का पंच महापुरुष राजयोग बनाता है। इस प्रकार से रुचक योग, हंस योग, मालव्य योग, शशि योग, यहाँ पे भी शशि योग और यहाँ पे रुचक योग नाम के छह पंच महापुरुष राजयोग बनते हैं। उसके बाद उससे थोड़े से सेकंड कैटेगरी के राजयोग बताता हूं। लग्नाधिपति मंगल और पंचमाधिपति सूर्य की युति अगर केंद्र या फिर त्रिकोण में हो तो बहुत बड़ा राजयोग माना गया है। उसी प्रकार लग्नाधिपति मंगल और भाग्याधिपति गुरु की युति भी केंद्र या फिर त्रिकोण में हो तो बहुत बड़ा राजयोग माना गया है। और पंचमाधिपति सूर्य और भाग्याधिपति गुरु की युति भी केंद्र या त्रिकोण में हो तो कहा जाता है ऐसे लोग बहुत ही नीति से धर्म को सर पर रखकर बहुत ही मेहनत करके सर्व सुखों की प्राप्ति करते हैं। उसी प्रकार लग्नाधिपति मंगल, पंचमाधिपति सूर्य और भाग्याधिपति गुरु की तीनों की युति अगर केंद्र स्थान में हो या फिर त्रिकोण में हो तो बंदा गरीब घर में भी पैदा हुआ हो तो अपनी मेहनत से बहुत प्रोग्रेस करता है, करोड़ों रुपया कमाता है और समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त करता है। उसके बाद आते हैं सुखाधिपति चंद्र और पंचमाधिपति सूर्य की युति केंद्र त्रिकोण में हो तो बहुत अच्छा फल देती है।
बंदा अपनी बुद्धि से सर्व सुखों की प्राप्ति करता है। सुखाधिपति चंद्र और भाग्याधिपति गुरु की युति अगर केंद्र या फिर त्रिकोण में हो तो गजकेसरी योग बनता है और बंदा सांसारिक सुख प्राप्त करता है, समाज के अंदर मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त करता है। ठीक उसी प्रकार सुखाधिपति चंद्र और लग्नाधिपति मंगल की युति अगर केंद्र या त्रिकोण में हो तो लक्ष्मी योग बनती है। बंदा अट्ठाईस साल के बाद कभी उसे धन की कमी नहीं होती और मान सम्मान यश जस से जीवन जीता है। आगे बढ़ते हैं, सुखाधिपति चंद्र और कर्माधिपति शनि की युति अगर केंद्र या भी त्रिकोण में हो तो बंदा अपनी मेहनत से सर्व सुखों की प्राप्ति करता है। आगे बढ़ते हैं, धनाधिपति शुक्र और भाग्याधिपति गुरु की युति अगर भाग्य स्थान में हो तो जबरदस्त राजयोग बनता है और बंदा अपने भाग्य से बहुत धन कमाता है और अपने कुटुंब की रक्षा करता है। धनाधिपति शुक्र और कर्माधिपति शनि की युति अगर केंद्र त्रिकोण में हो तो बंदा अपनी मेहनत से जीरो में से हीरो बनता है और बहुत धन कमाता है। भाग्याधिपति गुरु और कर्माधिपति शनि की युति अगर केंद्र त्रिकोण में हो तो बहुत अच्छा फल देता है और लाभ स्थान में हो तो बंदा करोड़ों में एक बनता है और बहुत पैसे कमाता है। आगे बढ़ते हैं, कर्माधिपति शनि और लग्नाधिपति मंगल की युति अगर कर्म भाव में हो तो बहुत अच्छा फल देगा, क्योंकि यहाँ पे दो दो पंच महापुरुष योग बनेंगे। मंगल के वजह से रुचक योग और शनि के वजह से सस्य योग। ऐसे लोग बहुत बड़े पॉलिटिशियन हो सकते हैं, मैन्युफैक्चरर हो सकते हैं, बहुत बड़े बिल्डर हो सकते हैं, देश विदेश के अंदर भी उनका नामना होता है। भाग्याधिपति गुरु, सुखाधिपति चंद्र और पंचमाधिपति सूर्य की युति अगर केंद्र त्रिकोण में हो तो बंदा अपनी बुद्धि से अपना भाग्योदय करता है, सर्व सुखों को प्राप्त करता है। आगे बढ़ते हैं, भाग्याधिपति गुरु, लग्नाधिपति मंगल और कर्माधिपति शनि अगर पंचम भाव में हो तो ये भी बहुत अच्छा फल देगा। पंचमाधिपति सूर्य और चंद्र मंगल की युति यहां पे हो और सूर्य पंचम भाव में स्वग्रही हो तो वो भी बहुत अच्छा राजयोग माना गया है। लग्नाधिपति मंगल, पंचमाधिपति सूर्य और भाग्याधिपति गुरु की युति अगर लग्न में आ जाए तो बंदा सोने में सुहागा जैसा राजयोग हासिल करता है और जीवन में सर्व सुखों की प्राप्ति करता है। उसके बाद और डीप में जाते हैं, <clears throat> केंद्राधिपति और त्रिकोणाधिपति आपस में एक दूसरे के स्थान में बैठे हो तो महापरिवर्तन योग बनता है, वो भी बहुत बड़ा राजयोग है जो जीवन में सुख प्रदान करता है। तीसरे स्थान के स्वामी और केंद्राधिपति और त्रिकोणाधिपति आपस में अगर जो परिवर्तन योग करते हो तो उसे कहल परिवर्तन योग कहते हैं।
आगे बढ़ते हैं। खड्डों का मालिक <clears throat> यानी कि छह आठ बारह दुस्थान का स्वामी अगर केंद्राधिपति या फिर त्रिकोण के स्वामी के साथ परिवर्तन योग करता हो तो उसे दैन्य परिवर्तन योग कहते हैं। ये सारे परिवर्तन योग की चर्चा हमने लेक्चर नंबर पैंतालीस में भी की है, जो आप देख सकते हो। और डीप में जाते हैं। <clears throat> विपरीत राजयोग, छठवें स्थान का बुध छह आठ बारह में हो तो हर्ष विपरीत राजयोग बनता है। आठवें स्थान का मालिक मंगल छह आठ बारह में हो तो सरला नाम का विपरीत राजयोग बनता है। बारहवें स्थान का मालिक गुरु छह आठ बारह में हो तो विमल विपरीत राजयोग बनता है। इस प्रकार से मेष लग्न के अंदर कई प्रकार के राजयोग बनते हैं। <clears throat> प्रिय दर्शकों, राजयोग का प्रेडिक्शन करते समय हमें यह भी देखना होगा कि ग्रहों का बलाबल कितना है। ग्रह बाल्यावस्था में है, युवावस्था में है, वृद्ध वृद्ध अवस्था में है या मृत अवस्था में है, यह देखना आवश्यक होगा। इसके साथ साथ यह भी देखना होगा कि ग्रहों का स्थान बल, काल बल, दिशा बल, दृष्टि बल, चेष्टा बल, नैसर्गिक बल कैसा है। और भी डीप में जाके देखना हो तो षोडश वर्ग के अंदर ग्रहों की स्थिति कैसी है, यह भी देखना आवश्यक है। प्रिय दर्शकों, मैंने आज आपको बताया मेष लग्न के अंदर राजयोग कैसे बनते हैं। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करना और सब्सक्राइब करना। नमस्कार।